नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel Prakash EDUTECH में। तो गाइस यार UP scholarship 2022-23 आपको बता दूं कि आपको अपना Status kaise check करना है। Status आपको विद इन थर्टी सेकेंड आप बहुत ही आसान तरीके से चेकआउट कर पाओगे। तो सारा जो प्रोसीजर मैं आपको बताने वाला हूं उसको फॉलो करना है और सिंपल सा अपना Status जो है उसको देख लेना है। कैसे क्या करना है वो सारी चीज़ें अभी आप आगे जानेंगे वीडियो में, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा के आल पे ज़रूर से क्लिक करें और वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि जब भी नेक्स्ट टाइम मैं कोई वीडियो डालूँ आपको तुरंत मालूम चले। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। करने के लिए सिंपली आपको क्या काम करना है, क्रोम पर बोर्ड्स एग्ज़ाम जो है उसको टाइप कर कर सर्च कर देना है। जी हाँ, जैसे आप बोर्ड्स एग्ज़ाम को टाइप करके सर्च करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जहां से आप लोग देख सकते हो कि सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूं। बोर्ड्स एग्ज़ाम यहां पे हमने टाइप कर दिया और सर्च कर दिया। पहला इंटरफेस UP scholarship, यहाँ पे देखिए यूपी scholarship नहीं दिया है पेमेंट Status, तो सिंपल सा आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो ये स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप क्लिक कर देना है, जो भी एडसेंस आते हैं उसको कट करना है एड्स को। उसके बाद यहाँ पे जब आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आओगे तो यहाँ से आपको लिंक देखने को मिल जाएंगे कि अगर आपका प्री मैट्रिक है तो प्री मैट्रिक में आप चेक करो, फ्रेश का है तो फ्रेश में चेक करो, रिन्यूअल का है तो रिन्यूअल में चेक करो, post matric other than inter का है तो आप उसमें जाके चेक करो। सपोज मानो कि हम post matric other than intermediate के रिन्यूअल कैटेगरी के छात्रों का Status check करना चाहते हैं, तो आपको क्या काम करना है, सिंपल सा आवेदन के प्रकार यहाँ पे अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको, अपना डेट ऑफ बर्थ और पासवर्ड जो है उसको डाल के सिंपल सा यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देते हो, आपको मैं बता दूं सारी जानकारी आपको यहाँ पे दी हुई है बहुत बाकायदा तरीके से। तो चलिए सारा डाटा फिल करके फिर आपको कुछ दिखा। तो साथियों यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से दिखाएगा आवेदन पत्र की स्थिति। आपका ऊपर डाटा नाम वाम जो है वो दिया तो उसको मैंने छुपा रखा है। यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन आपने कंप्लीट कर लिया है तो उसको दिखाएगा ग्रीन में, फिर फाइनल सबमिशन आपने किस डेट को किया वो दिखाएगा। बहरहाल अभी 2022-23 का Status नहीं आया, ये एक हफ्ते के बाद शो होगा, लेकिन आपको मैं तरीका बता दे रहा हूँ कि कैसे चेक करना है। मैं भी जब आप चेक करो तो आ गया हो। तो यहाँ पे देखिए 2021-22 का Status अभी शो हो रहा है, तो यहाँ पे इंस्टीट्यूशन से आपका कब डाटा फॉरवर्ड किया गया ये सारी जानकारी दी हुई है। बैंक से आपका वेरीफाइड है कि नहीं वेरीफाइड है। और सबसे बड़ी बात होता है छात्रों को ये जानने में कौतूहल होता है कि हमारा जो डाटा है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल से पेंडिंग में है या फिर फॉरवर्ड कर दिया गया। जैसे अगर आपका डाटा डीडब्ल्यू अधिकारी के द्वारा फॉरवर्ड कर दिया जाता है तो उसके बाद सिंपल सा आपका scholarship आ जाता है। और अगर इन केस आपका पेंडिंग होता है तो यहाँ पे नीचे रीज़न दिया होता है कि पेंडिंग क्यों है भैया, तो यहाँ पे आप लोग अपना रीज़न जान पाओगे करेक्शन के थ्रू, और उस जिस कारण से वो पेंडिंग है उसको सुधार करके पुनः अप्लाई करोगे, कॉलेज में हार्ड कॉपी सबमिट करोगे कॉलेज वाले इसको जाके डी डब्ल्यू ऑफिस सुधरवा देंगे, सारा डाटा अप टू डेट होगा, दुरुस्त होगा और उसके बाद आपको छात्रवृत्ति का जो लाभ है वो मिल जाएगा। समझ गए? तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको जो मैंने बताया उस, उस उन सारी चीज़ों को फॉलो करना है और आपको अपना Status जो है उसको चेकआउट कर लेना है। इस वीडियो को देख लिए, इसे ज़रूर से दोस्तों में शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके और उनको Status check करने के बारे में प्रॉपर और कंप्लीट जानकारी मिल सके। ये सारी चीज़ें हो गई। इसके अलावा आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि UP scholarship के फील्ड में सबसे ट्रस्टेड और ऑथेंटिक चैनल आपको यही है, तो सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।